नमस्कार प्रेंड मुँ शैकर ओडिशा अनलाइन सेवर आपनोंको स्वागत करची आजी रहा आउएक नुआ भीडियो को फ्रेंच मुँ आपनोंको पाईं बहुत थरा बिजनेस लेटेड भीडियो नेही आस्तेली आजी भी आउट ये बिजनेस लेटेड भीडियो नेही आस्तेली आगर मध्य एही प्रकार भीडियो अपलूट करी मुँ आपनोंको देई ची मुँ आपनोंको आगरू CPE Enterprises रो इट्टा मेशीन वीशोयरे कही ची वीडियो मध्य अपलूट करी ची आपनोंने देखी थीवे तो सही CPE Enterprises आउरी नुआ मेशीन तियारी करी ची इट्टा तियारी करी वार मेशीन सिमेंट इट्टा तियारी करी वार मेशीन आपनो पुरे भीडियो कुँ शैसो पर जोंगत देखी बे जहाँ दोर आपनो सबकी ची बुझी बार सिमेट इटा बा फ्लायास ब्रिक्स जहाँ को आपनो कोई चांती सही मेशिन विश्वयर मुँ आलोजना कोड़ची तो एही मेशिन ले आपनो दुई प्रकार रो डाय फीटिंग करी आपनो इटा प्राडक्सन करी पारीबे जो फ्लायास ब्रिक्स लोईची यहतीरे दुई प्रकार रो डाय आपनो लगे पारीबे तो, आपनों पुरा फिडियो कु सशा पर जन्त देखी बे, शे कौन कोच चन्त अपनों तांका महर सुणी बे पूरा गुटि गुटि करी चे मेशीन लो डिटेल्स पूरा अपनों को बुझे बे बे चलंतो आपनों सबकी की चे बुझे बरीवे तब सुध लो दोस्तो नमस्काव इंटरफेश से बिलवारा राजसान में स्थिते जी हाँ आज हम जिस बिजनस की बात करने चाहे हैं वह ब्रिक्स मैकिंग मशीन है यानि की इटो को बनाने की मशीन इस बिजनस को स्टार्ट करने की लिए ना तो आपको पड़ाय लिखाएगी ज़रत होती है और ना ही किसी ट्रेनिंग की आवशकता होती है कोई भी बंदा इस बिजनस को आसनी से स्टार्ट कर सकता है जी हाँ दोस्तो आज हम बात करने वाले ब्रिक्स मशीन की यानि की सिमेंट की इट बनाने की मशीन आज दोस्तो मैं आपको दो मली बताने जाया हुँ फर्स वाएबरेटिंग टेबल और दूसरी वाएबरेटिंग मशीन जी दोस्तो इस मचीन के बारे में आपका कुछ जान करें भी दिछाएगी और इस मचीन के बारे में आपके कुछ प्रेक्टिकल करकी भी बताया जायेगी जिसा कि आपको बताये जायेगा ब्लॉक होगी रंगे बारे में ब्रिक्स मशिन के भारे के ब्लॉक होते हैं। अब दोस्तों हम बाद करने वाले मिक्सर कीजि़े हां। बाइब आपके प्षाट जीए तो इसे चोटा मिकसर भी आपको अगलेबल हो जाएगा जैसा कि दोस्तों आप देखें लिए इस ते निस तीन प्षाट का मिकसर है इसमें भी आप अपना मैटेर है इस तरह का आपको बिल शक्ता है ठारी किया। आपक्रीज कर दोच दो एिंग है अब दोस्तों हम बात करने वाले मिक्सर की जैसा कि दोस्तों आगे मिक्सर देख सकते ही यह पांच पित्रा मिक्सर इसमें आप अपना मसाला आजामी से मिक्स कर सकते हैं मसालक क Revolution है गर आप चाहते ही कि आपको ऐसे छोटा मिक्सर चीए तो ऐसे छोटा मिक्सर भी आपको अगलेबल हो जाएगा जैसा कि दोस्तों आप देंगा हें इस तीन क्कता है इसमें अपना मरूऀल्स आजानल से मिक्स कघे हम बात करने वाले इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए आपको कितने लेबर चाहिए होते हैं दोस्तों इस बिजनस को स्टार्ट करने के लिए आपको तीन से चार लेबर चाहिए होते हैं फर्स जो इस मशिन को अच्छे से ओपरेट कर सके हैं लेकिन जो आपके ईटों को आसान से सुखा सकें तीसरा जो इस मटिरियल को आप तक पूचा सकें इसमें कम से कब आपको तीस सी चार लेबर से चाहिए होते हैं अगर आप इसके इट की बात करें तो इसको आप 18-20 घंडे इस इटों को आसानी से सुखा सकते हैं आप चाहिए तो इसको दूब में भी सुखा सकते हम जबाए सिर और आप चाहिए तो इसको दूब में भी सुखा सकते हैं यह सब यूसफूर होता है, जो आपको आपके लोकल अरिया में आसे ने से मिल सकता है मेरे यह कहीं तदी की मशीने मेंडिवेक्श होती है स्टार्टेलेक पच्छाल अजाए से लास्ट आपको 22 लाग तक की मशीने भी मिल सकती है जी दोस्तों यहां पे अलग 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 तरीकी मशीन हैं, अलग अलग तरीकी प्रड़िक बनाने में काम आती हैं, Manual Vibrating Machine, Hydrolic Vibrating Machine, Soundže automatic machine यहां कहीं तरीकी मशीनें manufacturing होती हैं, आज बात करने वाले manual vibrating machine की इस machine में आप एक बार में चार बिक्स बना सकते हैं इसमें एक मोडर लगियों की vibrating के लिए जो single face की होती दो अपनी घर की रेट से भी चला सकते हैं आप अपने अमार्केट में आसानी से सेट कर सकते हैं दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके material के अगर हम इस material की बात करें तो बालू, रेट, कंक्री, फ्लाइस्ट, पानी यह सब यूसफुल होता है जो आपको आपको आपकी local area में आसानी से मिल सकता है तो हमारे यह कहीं तरह की मशीने manufacturing होती है अब बात करने वाले हैं इस मशीन में आप एक बार में चार्थ बिस बना सकते हैं इसमें एक मोडल अगयों की vibrating के लिए जो single face की होती तो अपनी घर की रेट से भी चला सकते हैं प्राइब बात की तो हम प्राइब तो हमारे वाले हैं इस मशीन को अपने गर से संट कर सकता है किम बाते इसके मड्यर की जो दोस्तों गां उशेरों शेरों लेकर आज-पास के एज़यों में आपको आज आज पास इसे मिल सकता है इसा कि अब हम बात करते हैं मिट्टी की इट की और सिमेंट की इट की मिट्टी की इट की इट की मिट्टी की इट को गॉर्मेंट द्वारा कहीं जगे पर बैंड कर गया इससे प्रदूशन भी जादा होता है और सिमेंट की इटो की जादा दिमाद है और ही मिट्टी की इटो लोका सब हुँ कि इट की बात करते हैं तो इससे आप आरह मेने आस्टासानी से चला सकते हैं इससे ना तो कोई प्रदूशन होता है और इससे इट की मजबूती भी अच्छी देती है इससे आप 18-20 दिन आखानी से सुखाकर अगर आपको इससे भी अधिर चान करें ले सकते हैं तो आसा कुर्ची मेडम आपनों को भीट्वरे समपुर्ण डीटल सेयर कोरे चनती जदी आपणों गमनोरे कीछी बी ढाउड आची, कीछी बी प्राउड आची, तो डाउड घ्लेर करी रहा बापइं, प्राउटनोर उत्तर प्तार पाईबाऊई, स्क्रीन उपुरे दिया जाइती आइधा नंबररे आपणा जुगाजुक करी पारी पारी बे, तांको सय तो क वीडिवा देखिवा पाई एबे ही आम चैनल को सब्सक्राइब करोंतु आप आखर्या सित्वा घंटी चिनों को दबे दियोंतु नमस्कार जय हिंट